राहु और मंगल का अंगारक योग आ गया है, तो ज्योतिष के अनुसार जो 12 राशियां हैं उन पर क्या असर होने वाला है और उनके क्या उपाय है, ये हम आपसे जानना चाहते हैं पंडित जी।
तो ये दर्शकों की डिमांड के ऊपर हमने ये शो डिजाइन किया है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की।
जी।
मेष राशि वाले एक बात का ध्यान रखें कि मंगल आपका राशि अधिपति है और राहु के साथ आपके धन स्थान पर बैठा हुआ है। धन लाभ के योग जरूर होंगे, मगर कहीं ना कहीं धन लाभ को संभाल कर रखना आपके हाथ में है। अगर आप रिस्क कर लोगे, शेयर मार्केट में फ्यूचर एंड ऑप्शन करोगे या किसी भी तरह की जुआ, लॉटरी, सट्टेबाजी करोगे और जल्दबाजी में डिसीजन लोगे तो जो धन आपको मिलने वाला है वो आपके हाथ से निकल सकता है। और दूसरा, मेष राशि वालों को आप डिप्रेशनल स्टेज ऑफ माइंड से दूर रहना पड़ेगा, नेगेटिविटी को त्यागना पड़ेगा।
जी।
तीसरा, विवाद हो सकता है घर में, अपने कुटुंब से विवाद से बचें। धर्मपत्नी के साथ समावेश और प्रेम प्यार और बच्चों के साथ में ठंडे दिमाग से बात करें। कहीं ना कहीं मेष राशि वालों को इस ये कुटुंबिक समस्याओं से जूझना पड़ेगा। मगर बा, अच्छी बात यह है कि आपके व्यापार में वृद्धि के योग बने हुए हैं। ये 45 डेज में अगर आप शांति से किसी तरह का व्यापार करेंगे तो उसमें धन लाभ के सुंदर योग बन सकते हैं। अभी मैडम ने बोला कि आपको कोई मंत्र बोला जाए तो डेफिनेटली मेष राशि मंगलवार के दिन हम सिद्धि विनायक की पूजा करते हैं, तो मंत्र ओम गण गणपताय नमः, सुंदर मंत्र एकदम सोपा सुंदर, सिद्धि विनायकाय नमः, परम सुंदराय नमः, अष्टविनायकाय नमः।
जी।
इन चारों मंत्रों में कोई भी एक मंत्र आप रोज सुबह नहाकर लाल धोती या सफेद धोती पहनकर रिद्धि सिद्धि के दाता गणपति बप्पा की आराधना करें। और आपका लकी नंबर एक और सात है। अगर आप लाल कपड़े नहीं पहन सकते तो एक लाल रुमाल ये 45 दिन अपने जेब में जरूर रखें, उसका आपको डेफिनेटली लाभ मिलेगा। अब दूसरी राशि की बात करते हैं, वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के बेसिकली स्वामी शुक्र हैं, मगर आपकी राशि में ये अंगारक योग बना हुआ है, इसलिए वाहन को तेज मत चलाएं और कहीं भी ओवरटेक करके रिस्क मत लें। शराब पीकर वाहन कतई मत चलाएं। और अगर आपके पास ड्राइवर है तो ड्राइवर को भी सावधानी बरतने के लिए बोलिए। बिगड़े हुए काम आपके कुछ जो बहुत पुराने थे वो संपन्न हो सकते हैं, क्योंकि शुक्र के मित्र राहु आपकी राशि में मंगल के साथ में बैठे हुए हैं। पेट की गड़बड़ से बचने के लिए अल्प आहार जैसे सैलेड, खिचड़ी ऐसे खाने का उपयोग करें। परिवार का सहयोग यहां पे आपको पूरा मिलेगा, चिंता की कोई बात नहीं है। व्यापार और कार्यक्षेत्र में आपको वृद्धि हो सकती है, अगर नौकरी करते हैं तो पगार बढ़ सकती है। तो वृषभ राशि वालों के लिए ऑन द होल अच्छा है, मगर गाड़ी का एक्सीडेंट ना हो, दुर्घटना ना हो और अननेसेसरली किसी के साथ में वाद विवाद मत करें। संपन्नता 70 से 80% आपकी कुंडली में दिखाई देती है। अब यहां पे मंत्र की बात करें तो ओम शुम शुक्राय नमः। मुस्लिम भाइयों के लिए शुक्रवार जुम्मा भी होता है, तो जुम्मा की नमाज और फजर की नमाज आप ये 45 दिन जरूर करें और साथ में ओम शुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जाप करें। आपकी राशि अधिपति शुक्र होने की वजह से सफेद चीजों का दान करें, जैसे दूध, चावल, सफेद कपड़ा, आटा, ये आप दान कर सकते हैं।
जी।
और मंत्र मैंने आपको बोल दिया, सफेद चीज। और नंबर की बात करें तो 2 और 8 नंबर का उपयोग जरूर करें। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं मिथुन राशि की। यह जो योग है आपके लिए मिला जुला समीकरण लेकर आ रहा है। आपके राशि के स्वामी बुध हैं, वो गुरु के साथ शनि की राशि मकर राशि में बैठे हुए हैं। ये चीजें जो हैं आप इस शो को 5-7 बार बच्चों के साथ बैठकर लिख लें ताकि आपको समझ में आ जाए। तो आपकी स्वामी, आपकी राशि के स्वामी बुध गुरु के साथ बैठे हुए हैं और शनि भी साथ में बैठे हुए हैं, इसलिए मिला जुला प्रभाव ये पड़ेगा कि विद्यार्थी जो हैं उनको अपनी मनचाही यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगी, मगर विद्यार्थियों को और 20 साल से नीचे वाली कन्याओं को हाइजीन का ध्यान रखना पड़ेगा। स्वास्थ्य आपका बिगड़ सकता है। स्किन डिजीजेस जो हैं इसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम स्किन की, की तरफ से कुछ समस्या आ सकती हैं। मगर उत्तम योग भी बने हुए हैं। शिक्षार्थी, विद्यार्थी, धन लाभ, न नौकरी की अपेक्षा रखते हैं तो नौकरी भी आपको अच्छी मिल सकती है। और ओम बुम बुद्धाय नमः, ओम गण गणपताय नमः। और हरे कलर का, मुस्लिम भाइयों से भी अनुरोध है कि बुधवार के दिन हरे कलर का कोई भी हरा कपड़ा पहने, अगर नहीं तो हरा रुमाल अपनी जेब में रखें। तो कहीं ना कहीं हरे मूंग की दाल, हरा चारा गाय को खिलाएं। और नंबर की बात करें तो आपके बुध का नंबर अगर हम यहां से पकड़ कर चलें तो छह और तीन, तीन और छह नंबर का इस्तेमाल जरूर करें। राशि की बात करते हैं, स्वामी आपकी कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा हैं, इसलिए कर्क राशि की अगर हम बात करें तो आपको आपसी क्लेश से दूर रहना पड़ेगा। अगर कोई आप आपका ऑफिस में किसी तरह का षड्यंत्र है तो उससे दूर रहें, और अगर कोई किसी तरह का वाद विवाद है तो उससे दूर रहें। ऑफिस में, राजनीति में गुप्त शत्रुओं से बचकर रहना है आपने, कहीं ना कहीं गुप्त शत्रु आपको नुकसान दे सकते हैं। मिला जुला रहेगा और रेस्टलेसनेस थोड़ी सी कर्क राशि वालों की राशि में रहेगी, जिससे आपको हो सके तो आपको बोन्स प्रॉब्लम आ सकती हैं, तो लगातार अभ्यास यानी एक्सरसाइज करें, योगा प्राणायाम करें, डेफिनेटली आपको लाभ मिलेगा। और माता के चरण रोज पकड़कर माँ, माँ को प्रणाम रोज कर, करें करके घर से निकलेंगे तो आपका सारा काम जो है वो पॉजिटिव होता हुआ दिखाई देगा। अब आप मंत्र की बात करें तो ओम नमो शिवाय, और सोमवार को भोलेनाथ की पिंडी के ऊपर दूध, दही, मद का अभिषेक करें। ओम नमो शिवाय रोज 108 बार पढ़ें। सफेद रंग की चीजें दान करें, आटा, चावल, दूध, इन चीजों का आप, आप दान कर सकते हैं।
जी।
और रंग भी सफेद है आप, आपके लिए। कलर और नंबर की बात करें तो नंबर चार और आठ नंबर का उपयोग करें। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के स्वामी शुक्र जो हैं इस वक्त कुंभ राशि में बैठे हुए हैं। पहले क-, अ, मकर राशि में बैठे थे, तो मकर राशि और कुंभ राशि शनि की अपनी राशि है, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं जो हृदय रोगी हैं उनको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। हृदय के किसी भी काम के लिए आप अगर आप वैक्सीन भी लगाते हैं तो अपनी पूरी जानकारी डॉक्टर को दें, और ब्लड प्रेशर के मरीजों को भी प्रॉपर दवाई लेनी चाहिए, और वरिष्ठ जनों से किसी भी तरह का वाद विवाद मत करें। सूर्य पिता है, पिता को रोज प्रणाम करें, हो सके अगर पिता नहीं है तो भगवान को रोज प्रणाम करें, और ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप आपने करना है, ओम घृणी सूर्याय नमः। और मुस्लिम भाइयों से भी अनुरोध है कि रोज फजर की नमाज करने के बाद आप घर से निकलें और मगरिब और फजर की नमाज जरूर अता करें। साथ में सिंह राशि वालों के लाल रंग का उपयोग करना है और पांच और नौ नंबरों का उपयोग करना है। अब बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि बुध की अपनी राशि है, तो बुध इस वक्त गुरु के साथ बैठे हुए हैं, इसलिए जल्दी जल्दी काम करने की कोशिश ना करें, उसमें नुकसान होगा। शांति से एनालाइज करें, विश्लेषण करें चीज का, फिर आगे बढ़ें। कोर्ट कचहरी के मामले में आपको कोई ना कोई बड़ा लाभ मिल सकता है। कोई काम आपका पाँच सात साल से कोई मुकदमा चल रहा था उसमें लाभ मिलेगा आपको। जमीन के मामलों में भी आपको लाभ मिलेगा। शिक्षा, जो लोग लेखक हैं उन और कलाकार हैं उनको भी सुंदर लाभ मिलते हुए दिखाई। विजय प्राप्ति के योग बनते हैं इन लोगों को। हरे रंग का उपयोग आपने करना है और ओम बुम बुद्धाय नमः, ओम सिद्धि विनायकाय नमः, इस मंत्र का जाप आपने करना है। और आपने भी बुधवार के दिन ग्रीन कलर का इस्तेमाल जरूर करना है, जैसे मैंने पहले आपको मिथुन राशि में बोला। और नंबर की बात करें तो नंबर आप दो और छह नंबर का इस्तेमाल जरूर करें।
जी पंडित जी, बात करते हैं अगले तीन राशियों के बारे में। तुला राशि, वृश्चिक राशि और धनु राशि के लिए क्या कुछ हो सकता है और कैसे समस्या का वो समाधान निकाल सकते
तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं और इस वक्त जो है शुक्र जो है वो कुंभ राशि में बैठे हुए हैं। डेफिनेटली आपका अगर विवाह नहीं हुआ तो आपके विवाह के योग बनते हैं और अगर आप अनैतिक संबंधों में हैं तो उससे छुटकारा पाते हुए दिखाई देते हैं। इसलिए आपके लिए बहुत ही शुभ योग बनते हैं। विद्यार्थियों को भी शुभ लाभ योग बनते हैं। विशेषकर महिलाओं के प्रति जो आ, समावेश है, महिलाओं के जो तुला राशि की महिलाएं हैं उनको नए काम में कोई उपलब्धि मिल सकती है, नया काम शुरू कर सकती हैं। आम तौर पर तुला राशि वालों के लिए ये कंजक्शन मंगल और राहु का, शुक्र और सूर्य का बदलाव जो है एक नई अपॉर्चुनिटी लेकर आता हुआ दिखाई देता है। कोशिश आपने एक ही कोशिश करनी है कि कहीं ना कहीं स्लिप ना हो आप, यानी अगर बाथरूम में जाते हैं तो स्लिपरी है तो ध्यान से, कहीं छोटी मोटी चोट लगने के योग बन सकते हैं। ओम शुम शुक्राय नमः। जुम्मा के दिन मुस्लिम भाई पांच वक्त की नमाज और जुम्मा की नमाज भी जरूर करें। सात और नौ नंबर का इस्तेमाल करें। तुला राशि तो सैफरन कलर का इस्तेमाल आपके लिए शुभ कारक रहेगा। अगर ये कलर आप पहन नहीं सकते तो इस कलर के रुमाल लेकर आप अपनी जेब में रख सकते हैं और एक अच्छी क्वालिटी का पंचमुखी रुद्राक्ष पहन लीजिए, उससे लाभ मिलेगा। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं वृश्चिक राशि।
हैं? जी।
वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है। मंगल और राहु इकट्ठे बैठे हुए हैं। वाहन तो आप इस बार ये पैंतालीस दिन में वाहन खरीदने के योग बनते हुए दिखाई देते हैं। व्यापार में वृद्धि के योग बनते बनते हुए दिखाई देते हैं। राजनीतिक लोग जो हैं उनके ऊपर कोई लांछन या आपदा आ सकती है, उनको ध्यान रखना चाहिए। वृश्चिक राशि के लोगों के ऊपर कोई लांछन और उनके ऊपर कोई सामाजिक प्रतिष्ठा के ऊपर दाग आ सकता है। ओम सिद्धि विनायकाय नमः, गण गणपताय नमः, इसका उपयोग करें। और आप भी लाल रंग का और सैफरन रंग का इस्तेमाल जरूर करें। गुलाबी रोज रंग का, रोज कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चार और दस नंबर का इस्तेमाल आपके लिए लाभकारी होगा। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं धनु राशि की। गुरु आपकी राशि में के स्वामी हैं और धनु राशि के गुरु जो स्वामी हैं वो इस वक्त कैप्रिकॉन यानी मकर राशि में बुध के साथ बैठे हुए हैं। व्यापार में वृद्धि के योग तो बनते हैं, मगर कहीं ना कहीं सेहत को लेकर चिंताएं बढ़ सकती हैं। विशेषतर माता-पिता की सेहत को लेकर आप ध्यान रखें। धार्मिक यात्रा का कुछ प्लान करें, सोशल डिस्टेंस रख के धार्मिक यात्रा यानी शिरडी चले जाएं या बालाजी भगवान को दर्शन करके आ जाएं, माता जी के यहाँ चले जाएं, तो डेफिनेटली आपको, और घर में बैठे हैं अगर मान लो कल को लॉकडाउन हो गया तो माँ का जागरण जरूर करें। पीले रंग का उपयोग करें, साईं की आराधना बहुत ही लाभकारी होगी। पीले रंग का उपयोग आपको बहुत ही लाभ देगा। नौ और तीन नंबरों का इस्तेमाल करें। ओम साईनाथाय नमः, ओम भगवते वासुदेवाय नमः, ये दो मंत्रों का उपयोग आप अपने रोजमर्रा जीवन के लिए कर सकते हैं। मकर राशि वालों को चारों दिशाओं से धन लाभ के योग बन सकते हैं। जो काम आपके पिछले छह महीने से रुके हुए थे, धन नहीं कमा पा रहे थे, जो लोग पैसा नहीं दे रहे थे, वो आपको पैसा देने के लिए खुद सामने आ सकते हैं। कहीं ना कहीं आपके जीवन में एक नया कार्य शुरू होने वाला है। शादी नहीं हुई है तो शादी के भी आपके सुंदर योग बनते हुए दिखाई देते हैं। पत्नी और प्रेमिका, यानी पहले प्रेमिका थी अब पत्नी बन सकती है, इसलिए शादी के योग बनते हैं, बधाई के पात्र हैं आप।
जी।
और कोशिश एक ही करनी है आपने कि किसी भी तरह कान और नाक के रोग से बचकर रहना है आपने। कान और नाक, ईएनटी के रोग से बचकर रहना है। नीले और काले रंग का उपयोग करें। ओम शन शनेश्वराय नमः इस मंत्र का जाप करें। नौ और ग्यारह नंबर आपके लिए शुभकारी होगा। कुंभ राशि की बात करते हैं। अभी आपकी राशि में सूर्यदेव विराजमान है, तो इसलिए अपनी सेहत का, ब्लड प्रेशर का, डायबिटीज का, हार्ट का, किडनी का पूरा ध्यान रखें। कुंभ राशि वालों के लिए धन लाभ के योग तो बनते हैं, मगर सेहत को लेकर चिंता बढ़ सकती है। और परिवार एवं पत्नी, यानी कहीं ना कहीं ससुराल से भी लाभ मिलता हुआ दिखाई देता है। मुकदमेबाजी में आपकी जीत होती हुई दिखाई देती है, इसलिए एक और ग्यारह नंबर का इस्तेमाल करें। ओम शुम शुक्राय नमः, ओम शन शनेश्वराय नमः इस मंत्र का उपयोग करें। और नीले रंग का उपयोग दररोज नीले रंग की शर्ट, नीले रंग की पैंट या नीले रंग का रुमाल आप अपने साथ रख सकते हैं। आगे बढ़ते हुए मीन राशि की बात करते हैं। यह योग कहीं ना कहीं आपको विचलित करता हुआ दिखाई देता है, तो क्या करें? मुद्रा प्राणायाम करें। रोज प्राणायाम करने से आपका मन शांत रहेगा। वाणी के ऊपर आपने बहुत नियंत्रण रखना है। पर्टिकुलरली स्त्रियों से अनुरोध है, अपनी वाणी का इस्तेमाल दुरुपयोग ना करें। कहीं ना कहीं कपड़ा, डायमंड, डिजाइन और आर्किटेक्ट से जुड़े हुए लोगों को लाभ मिलता हुआ दिखाई देता है। मीन राशि के स्वामी गुरुदेव हैं, इसलिए साईनाथ की आराधना करें, पीले रंग का इस्तेमाल करें और दो और बारह नंबर का इस्तेमाल अवश्य करें।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और पंडित जी, आप जैसे हम हमेशा कहते हैं, आप सिर्फ भविष्यवाणियां ही नहीं करते बल्कि हमारे दर्शकों का जो है मार्गदर्शन भी करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पंडित जी।